फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे English romantic poet William Wordsworth की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है Lines Written in Early Spring. इसे 1798 में लिखा गया था और उसी साल इसे पब्लिश भी किया गया था उनकी फेमस कलेक्शन लिरिकल बैलेड्स में। फ्रेंड्स, ये जो पोएम है ये 24 लाइंस की है और 6 क्वाट्रेन्स में बांटी गई है। क्वाट्रेन्स यानी कि 4 लाइन स्टैंजा, उनमें ये बांटी गई है। साथ ही अगर बात करें राइमिंग स्कीम की तो हर जो क्वाट्रेन है उसकी राइमिंग स्कीम है A B A B. Friends, इस पोएम में एक बहुत ही सिंपल थीम को डिस्कस किया गया है, वो है ह्यूमैनिटी वर्सेस नेचर, यानी ह्यूमंस की लाइफ जो है वो कैसी है और नेचर खुद कैसी है। फ्रेंड्स, नेचर बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल और पीसफुल मानी जाती है। अगर आप नेचर के करीब होंगे तो आप अपनी परेशानियों को भूल जाएंगे और नेचर की ब्यूटी में खो जाएंगे। यहाँ तक कि आपको ऐसा भी महसूस होगा कि जो आपकी सोल है वो नेचर से जुड़ी हुई है। लेकिन वहीं अगर हम ह्यूमन लाइफ की ओर ध्यान दें तो ह्यूमन लाइफ क्या है, दिन ब दिन वो डिटोरिएट होती जा रही है, उसकी जो स्थिति है वो ख़राब होती जा रही है। बहुत तरह की बुराइयां ह्यूमंस की लाइफ में आ चुकी हैं और इसलिए ह्यूमंस कभी खुश नहीं होते। तो यहाँ इन्हीं चीज़ों को कंपेयर किया गया है। पोएट जो हैं वो एक ग्रोव में या यूँ कहें तो एक गार्डन में बैठे हैं और वहाँ पर नेचर को देख करके वो खुश भी हो रहे हैं और साथ ही उदास भी हो रहे हैं। इन सभी चीज़ों को और भी बेहतर हम समझेंगे जब हम इस पोएम को पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, William Wordsworth का जन्म हुआ था सेवेंथ अप्रैल 1770 में और उनकी डेथ हुई थी ट्वेंटी थर्ड अप्रैल 1850 में। साथ ही वो एक रोमांटिक एज के पोएट थे और ब्रिटेन के पोएट लॉरेट भी रह चुके हैं। साथ ही उनकी एक बहुत ही फेमस कलेक्शन है लिरिकल बैलेड्स, जो उन्होंने एस टी कॉलरिज के साथ मिलकर लिखी थी। हमने बहुत सारी इनकी पोएम्स को पहले भी डिस्कस किया है और मैंने इनकी सारी पोएम्स की एक सेपरेट प्लेलिस्ट भी बनाई है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। अगर आप और भी पोएम्स देखना चाहते हैं तो ज़रूर चेक कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। I heard a thousand blended notes while in a grove I sat reclined. अब यहाँ पर पोएट कहते हैं कि मैं एक ग्रोव में यानी एक गार्डन में, एक बगीचे में बैठा हुआ था और वहाँ पर मैंने क्या सुना तो अ थाउजेंड ब्लेंडेड नोट्स, यानी बहुत सारी आवाज़ें सुनी, हज़ारों आवाज़ें सुनी जो कि आपस में ब्लेंडेड थी या मिक्स थी।
अब एक बगीचे में कौन सी आवाज़ें सुनाई देंगी? तो यूजुअली वो नेचर की साउंड्स होती हैं, जैसे चिड़ियों के चहचहाने की आवाज़। कई सारी चिड़ियों की आवाज़ें आ रही थी और वो सारे आवाज़ें आपस में मिक्स होकर एक नया ही नोट, एक नया ही ट्यून बना रही थी। In that sweet mood when pleasant thoughts bring sad thoughts to the mind. अब ये जो सिचुएशन है ये बहुत ही अजीब है, क्योंकि पोएट कहते हैं मेरा मूड जो था वो बहुत ही स्वीट था, बहुत ही अच्छे मूड में था मैं, और मेरे मन में बहुत ही प्लेजेंट थॉट्स आ रहे थे, अच्छे थॉट्स आ रहे थे। लेकिन ये जो प्लेजेंट थॉट्स थे इन्होंने मुझे उन पुराने, उन दुखी यादों की भी याद दिला दी, सैड थॉट्स याद दिला दिए और धीरे-धीरे मेरे मन में सैड थॉट्स आने लगे। जैसे कि फ्रेंड्स, अगर बहुत बार ऐसा होता है कि हम अपने किसी फ्रेंड को देखते हैं कि उसने एक नई कार खरीदी तो हम उसके लिए खुश होते हैं, लेकिन फिर हमारे मन में भी धीरे से ये विचार आता है कि हमें भी वो कार चाहिए थी। तो इस तरह से एक प्लेजेंट थॉट से कभी-कभी एक सैड इमोशन भी पैदा होती है। तो ऐसा ही कुछ सिचुएशन यहाँ पर पोएट का भी था। To her works did nature link the human soul that through me ran. अब आगे यहाँ पोएट कहते हैं कि ये जो नेचर है इसने क्या किया मेरी ह्यूमन सोल को, जो मेरे शरीर के अंदर ये जो ह्यूमन सोल है उससे अपने वर्क से, यानी नेचर में जो कुछ भी क्रिएट हुआ है, जो भी ब्यूटीफुल क्रिएचर्स हैं, उनसे मेरी सोल को कनेक्ट कर दिया है। यानी उन जो ब्यूटीफुल क्रिएचर्स हैं नेचर के, उनके इमोशंस को मैं भी फील कर सकता हूँ, मेरी सोल फील कर सकती है। And much it grieved my heart to think what man has made of man. और ये सब कुछ सोचकर मेरा दिल और भी ज़्यादा दुखी हो रहा था कि आखिर आदमियों ने अपनी लाइफ के साथ ये क्या कर लिया है, यानी किस तरह जो ह्यूमैनिटी है वो धीरे-धीरे और भी ज़्यादा निचले स्तर पर जा रही है, धीरे-धीरे और बुरी होती जा रही है, और नेचर जो है वो क्या है, वो दिन ब दिन और ज़्यादा ब्यूटीफुल होती जा रही है। तो ह्यूमंस ने आखिर अपनी लाइफ के साथ ये क्या कर लिया, उन्होंने नेचर से कोई सबक क्यों नहीं लिया। Through primrose tufts in that green bower, the periwinkle trailed its wreaths. अब यहाँ पर पोएट बताते हैं कि जो पेरीविंकल के फूल हैं, गुच्छे में उगते हैं पेरीविंकल के फूल, ये क्या कर रहे हैं, ये बड़े-बड़े हरे पेड़ जो हैं उनके नीचे खिले हुए प्रिमरोजेस की जो झाड़ियाँ हैं उनमें से होकर निकल रही हैं। यानी एक ही साथ तीन तरह की जो प्लांट्स हैं उसका एग्जाम्पल दिया गया है कि किस तरह बड़े-बड़े हरे पेड़ हैं जिनके नीचे झाड़ियां हैं प्रिमरोजेस की, और उन प्रिमरोजेस की झाड़ियों से होते हुए पेरीविंकल के फूल बाहर आ रहे हैं। तो कितना खूबसूरत नज़ारा है यहाँ पर।
And 'tis my faith that every flower enjoys the air it breathes. और ये मेरा फेथ है, मुझे विश्वास है कि जितने भी फ्लावर्स हैं, जितने भी फूल हैं यहाँ पर, वो सभी इस एयर को, ये जो हवा बह रही है, इसको सांस लेते हैं, ब्रीथ करते हैं और इसे इंजॉय करते हैं। ह्यूमंस जो हैं सांस तो वो भी लेते हैं, लेकिन हवा को इंजॉय नहीं करते। सांस लेना एक ज़रूरत है, इसलिए सांस लेते हैं। लेकिन ये जो फूल हैं ये अपने पास से बहने वाली हवा को इंजॉय करते हैं और इससे उन्हें खुशी मिलती है। The birds around me hopped and played. और जो मेरे चारों तरफ क्या थे, चिड़िया थे, वो आपस में कूद रहे थे, खेल रहे थे। यानी नेचर में सिर्फ प्लांट्स ही इंजॉय नहीं कर रहे हैं, जो बर्ड्स हैं वो भी नेचर में इंजॉय कर रही हैं। Their thoughts I can not measure. और उनके मन में क्या सोच चल रही है, वो क्या सोच रहे हैं, मैं इस बारे में नहीं जानता हूँ। यानी एक चिड़िया क्या सोचती है ये तो मैं नहीं जान पा रहा हूँ। But the least motion which they made it seemed a thrill of pleasure. लेकिन ये जो छोटी छोटी मूवमेंट्स हैं उनकी, ये जो वो हॉप कर रहे हैं, प्ले कर रहे हैं, इनको देखकर तो मुझे यही लगता है कि इन्हें, इन बर्ड्स को उससे प्लेजर मिल रहा है। यानी वो बर्ड्स भी नेचर में फ्री होकर के बहुत ज़्यादा खुशी महसूस कर रही हैं। यानी पोएट श्योर है कि ये जो खुशी है ये सिर्फ प्लांट्स तक सीमित नहीं है, बर्ड्स भी इस खुशी को इंजॉय कर रहे हैं। The budding twigs spread out their fan to catch the breezy air. अब ये जो बडिंग ट्विग्स है, यानी जो नए नए ब्रांच निकल रहे हैं पेड़ों से, वो क्या कर रहे हैं, धीरे धीरे अपनी डालियों को फैला रहे हैं ताकि वो भी इस बहती हुई हवा का आनंद ले सकें, वो भी इस एयर को एंजॉय कर सकें जिस तरह से फ्लावर्स और बर्ड्स एंजॉय कर रहे हैं। And I must think do all I can that there was pleasure there. और चाहे मैं जो कुछ भी सोचूं, चाहे मैं नहीं चाहूँ इस बात को सोचना, फिर भी मुझे ये विश्वास है और मुझे ये मानना ही होगा कि ये जो ब्रांचेस हैं ये भी इस हवा को एंजॉय कर रहे हैं और इसलिए ये भी बहुत खुश हैं। नेचर में हर एक चीज़ खुश है, चाहे वो फ्लावर्स हों, बर्ड्स हों, ब्रांचेस हों, हर कोई खुश है और मुझे ये बात एक्सेप्ट करनी होगी। If this belief from heaven be sent, अगर ये जो मेरा विश्वास है वो क्या है, वो हेवन से भेजा हुआ है कि नेचर में बहुत ज़्यादा खुशी है, सब नेचर में खुश रहते हैं। If such be nature's holy plan, और ये सब कुछ अगर नेचर के प्लान का एक हिस्सा है, नेचर का प्लान जो कि होली है, डिवाइन है, उसका अगर एक हिस्सा है, Have I not reason to lament what man has made of man. तो क्या मेरे पास उदास होने का कारण नहीं है कि आखिर इंसानों ने अपनी क्या हालत कर ली है या इंसानों ने ह्यूमैनिटी को कहाँ पहुँचा दिया है। इतनी खुशियों से भरी है ये नेचर और ह्यूमंस की लाइफ से तो खुशियाँ ही चली गई हैं, तो मुझे उदास होने का हक आखिर कैसे नहीं है। यहाँ पर फ्रेंड्स ये पोएम ख़त्म होती है। सिंपल सी पोएम है, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुली लिखी गई है और यही बताया है पोएट ने कि नेचर में बहुत सारे बंडल्स ऑफ जॉय हैं, बस हमें खुशियाँ को देखना होगा, जबकि ह्यूमन लाइफ से खुशियाँ जा चुकी है और धीरे-धीरे सिर्फ बुराइयाँ बची हैं। तो फ्रेंड्स ये थी William Wordsworth की poem Lines Written in Early Spring. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें।